सो हाय दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो भाई वीकेंड के वार के बाद सबका गेम इतना चेंज हो जाएगा, ये मतलब सीरियसली सोचा ही नहीं था कि जिस तरीके से सलमान खान ने ये क्या कह दिया है कि भाई अंकिता और Mannara के बीच में कम से कम एक रिलेशनशिप, चाहे हेट का ही सही चाहे दुश्मनी का ही सही, देखने को तो मिल रहा है। तो सभी घर वालों ने कहीं ना कहीं घर के अंदर जो है वो अपने दुश्मन बनाने स्टार्ट कर दिया। मतलब सीरियसली, चाहे मैं Vicky Jain की बात करूं जो अभी तक आठ हफ्तों से इस चीज के ऊपर टिके हुए थे कि भाई मुझे रिश्ते बनाने हैं, मुझे लोगों के साथ दोस्तियां करनी, एकदम से उनकी अरुण के साथ फाइट होती है, अभिषेक के साथ फाइट होती है, किचन एरिया में जो है उनकी अंकिता के साथ भी बहसबाजी होती है। वहीं पर अगर बात करें नील भैया की, तो यहाँ पर नाइट में जो है जिस तरीके से खबरें आ रही हैं कि भाई अभिषेक क्या नाम है Vicky Jain और मुनावर आपस में बैठकर बातें कर रहे होते हैं, Isha भी वहां पर बैठकर बातें कर रही होती है और वो अभिषेक के बारे में बातें कर रहे होते हैं कि भाई अभिषेक ऐसा है, अभिषेक वैसा है, और अभिषेक जो है वो कहीं ना कहीं पहले मेरे से जो है वो दोस्ती करना चाहता था, लेकिन हम लोगों का रिलेशन जो है वो ऐसा रह नहीं पाएगा, हम लोग जो है वो आपस में दोस्त नहीं रह पाएंगे। और नील कहीं ना कहीं वहां से खड़े होते हैं और कहते हैं कि विक्की मैंने तो तेरे से कभी ऐसी बात की ही नहीं है, मैंने तो हमेशा यही बोला कि हम जो है वो बहुत तगड़े वाले जो है वो अब दुश्मन बन चुके हैं। और वहां पर भाई वो नील ईश-, Isha नील को समझाती कि भाई नील भाई आपके बारे में यहाँ पर बात हो ही नहीं रही, लेकिन नील है कि मानने के लिए तैयार ही नहीं है और जबरदस्ती की लड़ाई मुझे लग रहा है कि वो यहाँ पर विक्की भैया से जो है वो मोल लेना चाह रहे हैं। तभी वहां पर जब वो है नील काफी मना करने के बाद भी जो है चुप नहीं होते, तो नील खड़े होते हैं और नील कह, अ, अ, मुनावर भाई वहां पर खड़े होते हैं और मुनावर नील को बोलते हैं देखो नील भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, विक्की भैया ने तो मुझे कल रात को ही बोला है कि भाई आपने कभी कि नी-, विक्की ने आपको जाकर सॉरी भी बोला, लेकिन आपने जो है वो विक्की का सॉरी जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया, तो उन्होंने तो मुझे कल ही बताया है कि आपकी और विक्की भैया की कभी भी जो है वो दोस्ती हो ही नहीं सकती है। तो जो आप समझ रहे हैं कि विक्की ने बोला है कि भाई नील जो है वो मेरे से दोस्ती करना चाहता है, यार नील की और मेरी दोस्ती हो गई, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर जो कॉन्वर्सेशन हो रही थी वो आपके बारे में नहीं हो रही थी, वो किसी और के बारे में होती है। तो सब लोगों के लाख मना करने के बावजूद भी जो है नील ये बात मानने के लिए तैयार नहीं होते, लेकिन जैसे मुनावर भाई वहां पर बोलते हैं नील जो है वो चुपचाप वहां से चले जाते हैं। तो क्या कुछ कहना चाहते हैं आप वीकेंड के वार के बाद ये जो सब लोग जो है अपने दुश्मन बनाने में लग गए हैं, प्लीज हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।